हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने कुछ डेट अपडेट कर दी है आपकी एग्ज़ाम को लेकर। बहुत सारे कमेंट मेरे वीडियो पर ये आ रहा है कि सर पीएबी ने एग्ज़ाम की जो डेट है वो अपडेट कर दी है, तो उनके बारे में बताएँ और साथ में वर्ग तीन की अब Exam Date क्या रहेगी वो भी बताएँ। तो आज हम इन्हीं पर बात करने वाले हैं। तो इसी के लिए हम चलते हैं पहले प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट पर दोस्तों। तो दोस्तों ये प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट है और नीचे यदि आप डेट देखोगे अपडेट की तो 24 अगस्त 2020 ग्यारह बज के पचपन मिनट पर अपडेट की गई। इसमें बहुत सारी जो आपकी एग्जाम्स होनी थी वो आगे बढ़ा दी गई हैं और लोगों के मन में ये अब एक सवाल उठ रहा है कि वर्ग तीन का क्या होगा। तो पहले हम वो एग्ज़ाम डेट्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप यदि देखेंगे पास में तो आपको परीक्षा कार्यक्रम दिख रहा होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने डेट्स आ जाती हैं जो कि आगे बढ़ाई गई हैं दोस्तों। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये जो डेट्स हैं, यानी कि ये जो एग्ज़ाम होने थे उनकी डेट्स आगे डिक्लेयर होंगी, यानी कि लिखा है कि विल बी डिक्लेयर्ड सून, यानी हम जल्दी घोषित करेंगे। तो ये जो आपके एग्ज़ाम थे इनकी जो डेट्स है वो आगे बढ़ा दी गई हैं, है ना दोस्तों। यहाँ पर आप नीचे देखें, लेकिन वहीं आप वर्ग तीन का देखेंगे, यानी कि सबसे नीचे यदि आप वर्ग तीन का देखेंगे तो अब भी इसमें 26 सितंबर से 22 अक्टूबर शो हो रहा है। यहाँ पर आपके मन में एक कंफ्यूजन है कि सर ये डेट्स आगे बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी। दोस्तों एक एग्ज़ाम है primary school teacher eligibility test, जिसमें करीबन 6 लाख फॉर्म फिल हुए हैं। उस हिसाब से संसाधन चाहिए, उस हिसाब से सेंटर चाहिए। लेकिन एक बात आपने गौर की होगी कि पहले जो Exam Date थी वो आपकी कौन सी थी, 19 सितंबर। 19 सितंबर से डेट्स ज़्यादा आगे नहीं बढ़ाई गई, डेट्स आपकी 19 से 26 सितंबर की गई, यानी कि इतनी आगे बढ़ाई गई और फिर उसके बाद वही डेट अभी तक डली हुई है। ये डेट इस बात पर निर्भर करती है कि सितंबर में जो आपका कोरोना वायरस का खतरा होगा वो किस लेवल का होगा। क्या पीएबी वो इंतजाम कर सकती है जहां पर कोरोना वायरस के जितने भी नियम हैं वो पालन किए जाएं और पालन के साथ साथ आपको एग्ज़ाम दिलाया जाए। ठीक है दोस्तों, उस पर निर्भर करेगा। क्योंकि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने यहाँ पर डेट्स क्यों अपडेट कर दी है कि कोई ये ना कह सके कि हमें एग्ज़ाम की डेट का पहले पता ही नहीं था, एकदम से प्रवेश पत्र कैसे जारी कर दिए, तो आप ये ना कह सको। यही उन्होंने वर्ग एक और वर्ग दो के एग्ज़ाम में किया था। वर्ग एक और वर्ग दो के एग्ज़ाम जो होने थे उन्हें एक महीने आगे बढ़ाया गया। उसके बाद बहुत से लोगों को ये लगा कि अब और भी आगे बढ़ सकती है डेट, लेकिन हुआ ऐसा कि प्रवेश पत्र जारी कर दिए उन्होंने। तो यहाँ पर वो सेफ हो जाते हैं कि हमने तो पहले ही डिक्लेयर कर दिया था कि भैया 26 सितंबर से एग्ज़ाम होना है। यहाँ पर आपका काम है कि पढ़ाई जारी रखना। अब डेट्स आगे बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी उस बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि आप स्वयं जानती हो कि कोरोना वायरस का खतरा है।
करीबन छः लाख से ऊपर फॉर्म फिल हुए हैं तो अधिकांशतः एग्ज़ाम देंगे और एग्ज़ाम भी जो होंगे वो करीबन एक महीने तक चलेंगे। किसी का सुबह के शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, किसी का दोपहर के शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, क्योंकि कैंडिडेट काफ़ी हैं दोस्तों। तो उस हिसाब से अब मैं आपसे अपने मन की एक बात शेयर कर रहा हूँ कि इन डेटों के चक्कर में आप उलझकर अपनी पढ़ाई को बंद मत कर देना, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो 25 अप्रैल तक ही पढ़ सके। 25 अप्रैल से जैसी डेट्स आगे बढ़ी उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। अब उन्हें लगा कि भैया एग्ज़ाम हो सकते हैं तो अब वो पढ़ाई शुरू कर रहे हैं। बहुत से लोग ऐसा है कि जो 26 सितंबर को टारगेट बनाकर पढ़ाई कर रहे हैं, यदि 26 सितंबर से डेट्स आगे बढ़ गई तो उनकी पढ़ाई वहीं ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पर पढ़कर पास होना, पढ़कर एवरेज नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं है, हर कोई ला ही सकता है, लेकिन वो नंबर हासिल करना जो आपको एक ज्वाइनिंग दिला जाए, क्योंकि ये कोई एग्ज़ाम वो नहीं है कि आपने कॉलेज के एग्ज़ाम दिए कि यहाँ पर पासिंग मार्क ले आए, पासिंग मार्क से भी ज़्यादा एवरेज मार्क्स ले आए, बस काफ़ी है। क्योंकि कॉलेज के एग्ज़ाम हो गए, स्कूल के एग्ज़ाम हो गए, बहुत से लोग एक महीने डेढ़ महीने की पढ़ाई में इतना कर लेते थे कि पासिंग मार्क या थोड़े पासिंग मार्क से ज़्यादा आ जाए। ये आपका competition exam है, इसके बाद आपकी जॉब लगनी है और जब आपकी जॉब लगनी हो तो वहाँ ये रिस्क नहीं ले सकते। तो आपको पढ़ाई तब तक जारी रखनी है जब तक कि आपकी एग्ज़ाम ना ख़त्म हो जाए, चाहे वो 26 सितंबर को एग्ज़ाम हो, 26 अक्टूबर को, 26 नवंबर को, 26 दिसंबर को हो, एग्ज़ाम कभी भी हो, तब तक आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी। यदि आपने ये अपने माइंड सेट कर लिया तो फिर ये डेट आपको मायने नहीं रखेगी, क्योंकि फिर आपके मन एक ही कहेगा कि भैया 26 सितंबर को एग्ज़ाम हो, हम तैयार हैं, डेट्स आगे बढ़ जाएं तो उसके जब भी डेट्स आएगी, जब एग्ज़ाम होगा तब हम तैयार हैं। फ़िलहाल तो दोस्तों आपकी जो डेट्स है वो 26 सितंबर ही डली हुई है, तो टारगेट हमें 26 सितंबर ही रखना है। संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता, डेट्स आगे बढ़ सकती हैं क्योंकि कोरोना वायरस का इफेक्ट कितना है उस पर ये डिसीजन लिया जाएगा। लेकिन रिस्क भी नहीं ले सकते कि हम ये सोच लें कि भैया बढ़ी जाएगी और बाई चांस आपके जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर दी उन्होंने तो वहाँ हमें प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो ये जो Exam Date है अभी वही रखी है इन्होंने 26 सितंबर। यदि डेट्स आगे बढ़ती है तो मैं अपडेट लाऊंगा ही, लेकिन आपको टारगेट यही बनाना है कि 26 सितंबर तक हमें अच्छे से पढ़ाई करनी है दोस्तों। तो ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों।